नमस्कार, Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। मुझे 5000 की SIP 15 साल चलानी है और पैसा तुरंत नहीं निकालेंगे, उसके अगले 15 साल बाद पैसा निकालेंगे, तो मेरे पैसे में क्या ग्रोथ होगी या वही पैसा मुझे वापस मिलेगा जो 15 साल बाद उसकी वैल्यू थी। ज़्यादातर लोगों के दिमाग में ऐसे सवाल आते रहते हैं। जिसको SIP का कॉन्सेप्ट क्लियर है तो ठीक है, नहीं क्लियर है तो वो यही सोचता है कि हमारे पास क्या होगा, पैसा ऐसे ही रहेगा, हम नहीं निकाल पाए, या हम बाहर चले गए, या हमारे पास टाइम अभी मेरी नौकरी लगी है, सिर्फ मैं 15 साल ही जमा कर सकता हूँ, उसके बाद ऐसे खर्चे आ जाएंगे कि जो है मेरे लिए SIP चला पाना कंटिन्यू नहीं होगा। ये हर एक व्यक्ति की अपनी अपनी समस्याएं होती है और सोचते रहते हैं। देखिए, अगर बचत करनी है आपको तो उसके लिए कई ऑप्शन अपने पास अवेलेबल हैं, लेकिन उनमें कुछ ना कुछ कमी है। कोई व्यक्ति 5 तरह से पैसे बचा सकता है, 5 तरीके से अपने पैसे बचा सकता है। पहला तो आप जाकर के बैंक में पैसा जमा कर दें, लेकिन बैंक में आपको मान लीजिए 6% ब्याज मिल रहा है और इन्फ्लेशन रेट सा-, 7% चल रहा है, तो आपका नुकसान 1% के हिसाब से होना है। तो यहाँ पे तो ये फार्मूला बिल्कुल जो है आपका डिफीट हो गया, क्योंकि आप 1% लॉस पे आ रहे हैं, आपका रिटर्न 0 हो गया। दूसरा, आप जो है कलेक्टिव आइटम परचेज कर लें। कलेक्टिव आइटम्स का मतलब हुआ कि एंटीक आइटम आप अपने पास ले लें, लेकिन उसमें यह है मान लीजिए कोई पेंटिंग्स आपने ली या पुराने सिक्के लिए खो गए, आपका नुकसान हो गया। दूसरा हो सकता है आप बॉन्ड्स ले लें। बॉन्ड्स लेने का मतलब ये हुआ कि आप बॉन्ड्स में आपको रिटर्न मिलेंगे। अगर कोई कंपनी चल रही है, बंद हो रही है, जो उसके एसेट्स बेचे जाएंगे, सबसे पहले बॉन्ड्स होल्डर को ही पैसा दिया जाता है। इसमें आपको बैंक से कुछ अच्छे रिटर्न मिलेंगे, लेकिन ये नहीं कि आपके बहुत अच्छे रिटर्न आवे। चौथा ऑप्शन है जो सभी लोग उसको अपनाते हैं कि प्लाट या मके-, मकान परचेज करते हैं कि हमारे पास पैसिव इनकम आनी शुरू हो जाएगी, लेकिन उसमें भी जो है कुछ समय बाद जब तक मान लीजिए रेंट आउट नहीं हो रहा है या आपका किस लोकेशन पे मकान है, ये सब चीज़ों पे डिपेंड होता है। तो ये भी बहुत अच्छा जो है रिटर्न के लिए ऑप्शन नहीं है। चौथा ऑप्शन होता है, पांचवा होता है इक्विटी। इक्विटी में अगर आपको शेयर मार्केट की अच्छी जानकारी है तब तो डायरेक्ट इक्विटी में जा सकते हैं, नहीं तो आप म्यूचुअल फंड्स में पैसा लगा सकते हैं। यहाँ पे आप अपनी इच्छा अनुसार किसी भी तरह से कोई भी निवेश कर सकते हैं। चाहें तो आप वन टाइम कर सकते हैं और अगर आप चाहें तो SIP के द्वारा भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपके सामने पूरी तरह की स्वतंत्रता होती है। आप अपनी इच्छा अनुसार S I P debit date decide कर सकते हैं, उसका SIP का अमाउंट डिसाइड कर सकते हैं और कितने साल चलानी है, कितने साल बाद पैसा निकालना है, ये सारी चीज़ें इन्वेस्टर्स के ऊपर ही डिपेंड होता है।
और निवेश वास्तव में वही होता है जो इन्फ्लेशन को बीट करे, जहां से रिटर्न ऐसा मिले कि महंगाई दर से ज़्यादा रिटर्न आए, वही आपका निवेश होता है। तो जैसा मेरा आज का टाइटल है कि पाँच हज़ार रुपये की SIP मुझे पंद्रह साल चलानी है। मिस्टर ए हैं, इनकी अभी नौकरी लगी है, तीस साल उम्र है और ये पंद्रह साल अपनी एक SIP चलाएंगे पाँच हज़ार रुपये की। उसके बाद पंद्रह साल बाद जो है SIP तो नहीं कंटिन्यू रखेंगे, लेकिन अपने पैसे को नहीं निकालेंगे, वो as it as it is पड़ा रहेगा। तो उसमें क्या ग्रोथ होगी या नहीं ग्रोथ होगी, ये समस्या इनकी सबसे बड़ी समस्या है। आपके पैसे में ग्रोथ होगी, इसका एग्जाम्पल ये समझिए कि अगर पाँच हज़ार रुपये की कोई SIP शुरू की जाए, पहली चीज़ म्यूचुअल फंड में रिटर्न की गारंटी नहीं होती। गारंटी का ये मतलब नहीं कि आपके पैसे में ग्रोथ ही नहीं होगी। गारंटी ये नहीं होगी कि हर साल आपको दस परसेंट ही रिटर्न मिलेगा, किसी साल वो बीस पच्चीस परसेंट पहुंचेगा, किसी साल आपका रिटर्न निगेटिव में भी जाएगा ही जाएगा। तो पंद्रह साल अगर पाँच हज़ार रुपये की SIP कंटिन्यू करी जाए तो टोटल जमा होगा जाकर के नौ लाख रुपए। और पंद्रह परसेंट एवरेज रिटर्न इसका मान लिया जाए कि हर साल इतना रिटर्न आएगा, एवरेज रिटर्न, ये नहीं कि हर साल पंद्रह परसेंट ही आएगा, किसी साल बीस पच्चीस भी जाएगा, किसी साल निगेटिव भी जाएगा, इसीलिए एवरेज यूज किया जा रहा है। पंद्रह परसेंट के हिसाब से आपके जो नौ लाख रुपए जमा हुए थे उसकी वैल्यू होगी जाकर के तीस लाख इक्यासी हज़ार रुपये, thirty lakhs eighty one thousand. और इस पैसे को नहीं निकालना है मिस्टर ए, इस पैसे को नहीं निकालेंगे, अगले पंद्रह साल इसको एज इट इज उसी फंड्स में पड़ा रहने देंगे। ग्रोथ उसमें भी पंद्रह परसेंट ही आएगी, क्योंकि इन्फ्लेशन प्लस जीडीपी दोनों को मिलाकर के ही रिटर्न बनते हैं। इसमें फंड मैनेजर का अल्फा नहीं ऐड करते हम लोग। तो उस समय जब तीस साल इनकी, अगले तीस साल बाद यानी जब साठ साल एज होगी, तो उस समय इनके पैसे की वैल्यू अगर ये पंद्रह साल बाद तुरंत निकाल लेते तो उसकी वैल्यू थी तीस लाख इक्यासी हज़ार रुपये, लेकिन इन्होंने इस फंड को एज इट इज छोड़ दिया, नहीं निकाला, तब इस फंड की वैल्यू होगी जाकर के पंद्रह परसेंट के हिसाब से one point two five C R, एक करोड़ पच्चीस लाख रुपए। तो इस तरह से देखा जाए तो म्यूचुअल फंड में आप जितने टाइम तक निवेश निवेशित रहते हैं उतने ज़्यादा ही आपके रिटर्न बनेंगे। निवेश का माध्यम चाहे आपका जो भी हो। इसी त-, इस तरह के वीडियो देखने के लिए जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को सब्सक्राइब नहीं किया, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।